नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर बीएड से संबंधित यहाँ पर टेस्ट लगाएंगे, जहाँ पर आपके हिंदी और जीके के प्रश्न होंगे। महामैराथन क्लास है आपकी, जहाँ पर आपके 100 प्रश्न हिंदी के हैं और 50 प्रश्न आपके जीके के हैं। और हमारी टेस्ट सीरीज की खासियत है, आपको यहाँ पर हर एक चैप्टर से 10-10 प्रश्न आपके लिए गए हैं जो कि आपके एक्सपेक्टेड हैं। और यहाँ पर याद रखिएगा, सभी प्रश्न आपके यहाँ पर पूछे गए हैं। 90% चांस आपको यहीं से है कि हमारी सीरीज से देखने को मिल जाएंगे। 10% आपको थोड़ा सा आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। आप किताबों के माध्यम से 10% तैयारी कर सकते हैं। यकीन करिए कि एक सीट आपकी सरकारी मिलेगी, लेकिन काफ़ी अच्छी रैंक के साथ आपको मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली यहाँ पर आप साढ़े दस बजे से ये क्लास आप ले सकते हैं, जो कि ये क्लास आपकी B.Ed की चलती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका जो प्रश्न दिया है कि वर्णमाला से संबंधित आपके प्रश्न दिए हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है कि हिंदी शब्दकोश में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है। चलिए सभी लोग जवाब दीजिए। यहाँ पर हिंदी शब्दकोश में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा option right, very good, option right आपका ये हो जाएगा का आता है। ठीक है, का के बाद, क्योंकि जो छा बनता है का धन सा से बनता है, अर्थात यहाँ पर सा के पहले आपका का आ जाता है। इस प्रकार से ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के जवाब दीजिए कि निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द के द्वित व्यंजन है। द्वित व्यंजन यहाँ पर पूछा है, द्वित व्यंजन। और द्वित व्यंजन आपके होते हैं जो कि समान शब्द होते हैं, आपके समान अक्षर होते हैं, जो कि आपको दिख रहा है ऑप्शन सी दिल्ली। यहाँ पर देख सकते हैं जो ला शब्द आपके दो बार आपको पुनरावृत्त हुई है, यहाँ पर सी नंबर आपको हो जाएगा दिल्ली में। ठीक है, चलिए बिल्कुल सही है, वेरी गुड। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि ओष्ठ नहीं है? ओष्ठ नहीं है। अब ओष्ठ की बात करें तो दोनों ओठ मिलना चाहिए, है ना। जैसे पा फा बा भा वाले वर्ड होता है, दोनों को अगर बोलोगे तो दोनों ओठ आपस में मिल रहे होंगे, उनको बोलते हैं हम लोग ओष्ठ। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो ऑप्शन आपका दिया है आपका डी नंबर ता, ता शब्द ये आपका ओष्ठ नहीं है। जब ता बोलते हैं तो आपके दंत अर्थात कह सकते हैं जीभ और दांत स्पर्श होता है, इसलिए ये आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा डी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है? घोष वर्ण और अघोष वर्ण, यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। घोष वर्ण यहाँ पर देख सकते हैं कौन सा हो जाएगा, फोर का, फोर का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर घोष वर्ण हो जाएगा आपका, देखिए सी नंबर। ठीक है, क्योंकि अघोष, अघोष होते हैं किसी भी वर्ण के पहले और दूसरे अक्षर, लेकिन घोष और सघोष ये जो होते हैं तृतीय, चतुर्थ और पंचम वर्ण होते हैं। और पंचम वर्ण आपका कौन सा यहाँ पर आपका सी है, जो कि आपका माँ हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है। चलिए जवाब दीजिए, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है?
पाँच का जवाब हो जाएगा, वेरी गुड। याद रखिएगा किशोरों की संख्या आपकी कितनी है, ग्यारह है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। चलिए, अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? सिक्स का जवाब दीजिए। अनुनासिक व्यंजन सिक्स का सही जवाब हो जाएगा। याद रखिए किसी भी वर्ग का हो उसका जो पांचवा अक्षर अक्षर होता है वो आपका अनुनासिक व्यंजन होता है। अनुनासिक मतलब होता है कि जब आप बोलते हैं तो नाक और मुंह दोनों से आवाज़ निकलती है, ठीक है। इस प्रकार से ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि अनुनासिक का संबंध होता है, अनुनासिक का संबंध होता है किससे? तो अभी हमने बताया था कि अनुनासिक का संबंध होता है नाक और मुंह दोनों से, ठीक है। सी नंबर आपका हो जाएगा, नाक और मुंह दोनों से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है या रा ला वा किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? ये कह सकते हैं किस वर्ग के व्यंजन है। आठ का जवाब। और देखिए या रा ला वा जो आपके हैं ये जो होते हैं इन ये आपके जीभ में कहीं भी स्पर्श नहीं करते हैं, सीधा अंदर से आते हुए प्रतीत होते हैं, इस कारण को हम लोग बोलते हैं अंतःस्थ व्यंजन, ठीक है, अंतःस्थ व्यंजन बोलते हैं। सी नंबर आपका सही जवाब हो जाएगा। अर्थात इसलिए बोला गया क्योंकि वर्ण जब ये मुंह से निकलते हैं जीभ के किसी भी अंग में नहीं लिखते हैं, सीधा पेट से आते हुए प्रतीत होते हैं, इसलिए बोलते हैं अंतःस्थ, और संख्या होती है चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? देखिए संयुक्त व्यंजन की संख्या होती है आपकी चार। यहाँ पर देख सकते हैं जो संयुक्त व्यंजन नहीं है वो आपका है ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। ये जो सा है ये आपका ऊष्म व्यंजन में आता है, ठीक है, ऊष्म व्यंजन में आता है, इस कारण से बी नंबर आपका यहाँ पर संयुक्त व्यंजन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तालव्य व्यंजन। तालव्य मतलब होता है कि जब तालव्य में बोलते हैं तो आपके जैसे कि जो तालु हो, जीभ होती है वो तालु में स्पर्श करती है। जैसे इनमें बोलिए चा छा, तो देखते हैं जब चा छा बोलते हैं तो आपकी जीभ आपकी तालु को स्पर्श कर लेती है, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर, चा छा जा झा, ये आपके तालु व्यंजन है, ठीक है। चलिए तत्सम तद्भव संबंधित आपके प्रश्न हैं, यहाँ से प्रश्न बहुत मिलते हैं। चलिए ग्यारह का जवाब देना है कि निम्नलिखित विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन करें। कुछ हम आपको ट्रिक बताते चलेंगे, कुछ पॉइंट बताते चलेंगे। यहाँ पर ग्यारह का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा, जो तत्सम शब्द है वो आपका है कौन सा, ये वाला आपका सा हो जाएगा, ठीक है, अंश, ये आपका हो जाएगा तत्सम शब्द, ठीक है। और याद रखिएगा कि जो ये वाला सा होता है वो 99% आपको तत्सम में ही मिलेगा, ठीक है। और ये वाला जो सा होता है ये आपको तद्भव शब्द में मिलेगा, ठीक है, 90% आपको ये चांस मिलते हैं। अगला है जालक का तद्भव शब्द बताइए। जालक का तद्भव क्या बनेगा?
तो जालक का तद्भव होता है झरोखा, ठीक है, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा झरोखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दधि शब्द का तद्भव शब्द बताइए। दधि शब्द का तद्भव, और दधि शब्द का तद्भव होता है, वेरी गुड, दही होता है। डी नंबर आपका हो जाएगा दही। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? कौन सा शब्द तत्सम है यहाँ पर? तो देखिए यहाँ पर रात, रात दिया है, यहाँ पर देखिए बी नंबर आपका दिया है अग्नि, ठीक है, अग्नि यहाँ पर क्या है, तत्सम है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक शब्द तद्भव नहीं है? कौन एक शब्द तद्भव नहीं है? देखो तद्भव नहीं है पूछा है, अर्थात तस्कर, यहाँ पर जो ए नंबर है तस्कर, ये आपका यहाँ पर तत् तत्सम शब्द है, ठीक है, जो तस्कर है ये आपका तत्सम शब्द आपका है, याद रखिए। ये जो आपका सा मिलता है, ठीक है, ये सा जो मिलता है आपको लगभग यहीं पर देखने को मिलता है, ये वाला सा भी आपको लगभग यहीं पर देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन तत्सम शब्दों की जोड़ी नहीं है? देखिए यहाँ पर आपका देखो कर्म दिया है, कर्म का विद्या, दधि का दिया है भात, बल्कि गलत है, दधि का दही होता है, जो कि ऑप्शन आपका बी गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला है अधोलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तत्सम नहीं है अर्थात तद्भव होगा, और तद्भव आपका शब्द कौन बनेगा? देखिए हाथ, हाथ ये आपका तद्भव है, इसका तत्सम बनता है हस्त बनता है, ठीक है, हस्त बनता है। तो देखो हमने बताया था सा शब्द लगभग इस प्रकार के जो आधे होते हैं आपके तत्सम में मिलते हैं। यहाँ पर डी नंबर ये आपका यहाँ पर तद्भव है, तत्सम नहीं है, ठीक है, डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि करपट का तद्भव रूप कौन सा है? करपट का तद्भव रूप पूछा है, और करपट का तद्भव रूप बनता है कपड़ा बनता है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं, बिल्कुल अच्छी तैयारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुटुंब का तद्भव रूप होगा, कुटुंब का तद्भव रूप होगा। चलिए कुटुंब का तद्भव रूप, वेरी गुड, कुटुंब का तद्भव रूप होता है कुटुंब होता है, ठीक है, ए नंबर आपका हो जाएगा कुटुंब हो जाएगा, ठीक है, कुटुंब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द यहाँ पर बताना है। चलिए यहाँ पर 20 का जवाब, यहाँ पर तद्भव शब्द आपका देखो दिया है सूरज, ठीक है, सूरज दिया है, और इसका तत्सम आपका सूर्य देखो होता है, है ना, होता है ना, रा उड़ जाएगा और ये रा जो उड़ेगा तो आपको 90% आपको तत्सम में मिलेगा, यहाँ पर डी नंबर आपका हो जाएगा। अब समास से संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं, काफ़ी मिलते हैं। यहाँ पर दिया है सदगति में समास होगा, सदगति में समास कौन सा होगा? सदगति, ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, यहाँ पर कर्मधारय समास है, ठीक है, कर्मधारय समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोकाकुल में समास बताइए। शोकाकुल, शोकाकुल, शोक में कुल, अर्थात यहाँ पर आपका बनेगा तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। कुल शब्द आपके यहाँ पर देखो कह सकते हैं प्रधान है, अंतिम प्रधान होता है तो आपका तत्पुरुष समास होता है, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा। अकाल पीड़ित में समास बताइए। अकाल पीड़ित अर्थात अकाल से पीड़ित, यहाँ पर जो कि ये भी आपका जवाब हो जाएगा तत्पुरुष समास, ठीक है। फटाफट आंसर देते रहिए, जो प्रश्न सरल होंगे बिल्कुल फटाफट आंसर देंगे सब लोग। चलिए, युधिष्ठिर में कौन सा समास है? युधिष्ठिर में समास पूछा है, युधिष्ठिर युद्ध में स्थिर, अर्थात तो जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर, याद रखिएगा ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। चलिए जवाब दीजिए, सभी के जवाब आ जाएंगे तभी इसका जवाब देंगे। युधिष्ठिर में कौन सा समास है, हमने कई बार पढ़ाया है। यहाँ पर आपका अलुक तत्पुरुष है, याद रखिए जब विभक्ति प्रयोग नहीं होती तो वहाँ पर अलुक तत्पुरुष होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा, रट लीजिएगा। अगला है चक्रपाणि दर्शनार्थ में मान्य समास है। चक्रपाणि दर्शनार्थ में जो मान्य समास है वो कौन सा हो जाएगा? तो चक्रपाणि दर्शनार्थ, तो यहाँ पर आपका जवाब 25 का ऑप्शन राइट आपका, देखो यहाँ पर कह सकते हैं चक्रपाणि है और चक्र धारण करने वाले, यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा डी नंबर बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है, बहुव्रीहि समास है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, कष्टापन्न में समास बताइए। कष्टापन्न में समास, कष्ट में जो आपका होता है कष्टपन्न में, तो आपका यहाँ पर तत्पुरुष समास हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपसे, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि चंद्रकांति शब्द में समास, चंद्रकांति, चंद्रकांति में जो आपका समास है वो आपकी कौन सी समास है? चंद्रकांति दिया है भाई, ठीक है, चंद्रकांति यहाँ पर जो आपका बी नंबर है कर्मधारय समास, ठीक है, कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, कठपुतली में कौन सा समास है? कठपुतली में समास, तो काठ की पुतली अर्थ यहाँ पर आपका कह सकते हैं कि संबंध दर्शाएगा, जो कि ऑप्शन बी हो जाएगा संबंध तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से द्वंद्व समास का शब्द है। द्वंद्व समास, और द्वंद्व समास का शब्द आपका हो जाएगा आपका यहाँ पर देखिए द्वंद्व समास, यहाँ पर आपका दिया है, देखिए आज कल दिया है, रातों रात दिया है, दिन रात दिया है और वीर पुरुष दिया है। यहाँ पर देखिए 29 नंबर दिन रात दिया है, डैश किसी में नहीं लगा, दिन और रात ऐसे बोलेंगे, दिन रात, दिन और रात, तो ये आपका सी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। लेकिन साथ में आपको दिया है आज कल, आज और कल, यहाँ पर दो ऐसे ऑप्शन हैं जो आपके द्वंद्व समास के हैं, ठीक है। यहाँ पर दो ऑप्शन है, याद रखिएगा, रट लीजिए, दो ऑप्शन आपके हैं। द्वंद्व समास क्या होता है? दोनों ही पद प्रधान हो, दोनों के बीच योजक चिन्ह हो और एक दूसरे के विपरीत हो, उसे हम लोग बोलते हैं द्वंद्व समास, ठीक है। तो यहाँ पर आज कल, आज और कल, दिन रात और दिन और रात, ये दोनों हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्णकुटी शब्द का समास है। पर्णकुटी शब्द का समास जो आपका है वो आपका क्या हो जाएगा? पर्णकुटी, अर्थात पर्णकुटी यहाँ पर, यहाँ पर ए नंबर आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। पर्णकुटी यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा नंबर तत्पुरुष समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है आपके अलंकार से संबंधित प्रश्न है कि जहां वर्णों की आवृत्ति बार बार होती है, यहाँ पर वर्ण दिया है, याद रखिए, जहां वर्णों की आवृत्ति बार बार होती है वहां पर होता है आपका, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन सी हो जाएगा, अनुप्रास अलंकार होता है, ठीक है। चलिए निम्न में से कौन अर्थालंकार है? कौन अर्थालंकार है यहाँ पर? चलिए बत्तीस नंबर, और अर्थालंकार के अंतर्गत देखो श्लेष, यमक और वक्रोक्ति ये तो नहीं है, लेकिन रूपक अलंकार जो है ये आपका अर्थालंकार है, ठीक है। बत्तीस का ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिनु पग चले सुने बिन काना, इनमें से अलंकार कौन सा है? तैंतीस नंबर, तो यहाँ पर बिनु पग चले सुने अर्थात कारण के, अर्थात बिना पग के वो कह सकते हैं चल सकता है, बिना कान के सुन सकता है, जब बिना ऐसा कोई कारण मिले वो आपका असंगति अलंकार होता है, याद रखिएगा। यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा, असंगति अलंकार हो जाएगा, ठीक है ना। देखो बिना पैर है वो चल सकता है, जब ऐसी स्थिति आपको देखने मिले तब आपके यहाँ पर असंगति अलंकार होता है, ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरण कमल बंदौ हरिराई में कौन सा अलंकार है? यह हमेशा से आपने पढ़ा होगा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी हो जाएगा, रूपक अलंकार हो जाएगा, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नील परिधान बीच सुकुआ सुकुमार, खुल रहा मृदुल अंध खुला अंग, खिला हो ज्यों बिजली का फूल, मेघ बन बीच गुलाबी रंग, यहाँ पर अलंकार पूछा है। तो पैंतीस का जवाब क्या हो जाएगा? पैंतीस का जवाब यहाँ पर देखो दो पॉइंट अगर होते हैं तो हम लोग आसानी से कर लेते हैं, यहाँ पर चार आपका आ गए हैं। और यहाँ पर कह सकते हैं समानता, यहाँ पर सुकुमार शब्द की जो कह सकते हैं समानता दी गई है, यहाँ पर आपका उपमा अलंकार दिया गया है, ठीक है। पैंतीस नंबर अलंकार आप पढ़िए भाई, अलंकार को अच्छे से पढ़िए तभी आपको समझ में आएंगे। चलिए, जहाँ कारण के बिना कार्य की उत्पत्ति हो कौन सा अलंकार है? जहाँ कारण के बिना कार्य, जहाँ कारण के बिना कार्य की उत्पत्ति होती है, याद रखिए वहाँ पर विभावना होता है, ठीक है। जहाँ कारण के बिना कार्य, बिना कारण के ही कार्य हो जाए वो आपका विभावना होता है, और जहाँ पर कारण हो और फिर कार्य हो तो वहाँ पर असंगति होता है। इसका जवाब आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो पर वारों उस बसी सुन राधिके सुजान, तू मोहन के उस बसी कह है उर्वशी सुजान। यहाँ पर अलंकार बताइए, सैंतीस नंबर। यहाँ पर जो आपका अलंकार है वो आपका कौन है? यहाँ पर जवाब आपका हो जाएगा तो बरवासो उर्वशी, उर्वशी और उर्वशी, ये दो आपके शब्द हैं। और यहाँ पर जवाब आपका ए हो जाएगा, यमक अलंकार हो जाएगा, ठीक है, यमक अलंकार ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रग उर्झत टूटत कुटुम जुरत चतुर चितप्रीत, परत गांठ दुर्जन हिये दई नैया रीति। यहाँ पर दोहे में प्रयुक्त अलंकार पूछा है, अड़तीस नंबर। और द्रग उर्झत कुटुम कुदुम जुरत चतुर्चित, मतलब वही वाला जहाँ पर कारण भी है और कार्य भी हो रहा है, यहाँ पर असंगत अलंकार है, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनक कनकते सौगुनी मादकता अधिकाय में कौन सा अलंकार है? देखिए अलंकार की बहुत ज़्यादा उदाहरण होते हैं, हमने बताया है कि अगर डेली के डेली टेस्ट लगाते हैं तो ये क्वेश्चन आपके बार बार रिपीट होंगे और आपको रट भी जाएंगे, आपकी मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि सौ से ज़्यादा अलंकार होते हैं और सभी अलंकार में थोड़ी थोड़ी बारीकियां होती हैं और सौ अलंकार आपको ना हम पढ़ाएंगे ना ही कोई पढ़ाएगा। कभी कभी एग्जामिनर सौ अलंकार में कोई ऐसा अलंकार दे देता है जो खुद किसी को पता नहीं होता है, लेकिन अगर डेली के डेली आप प्रैक्टिस करते हैं तो अच्छे वाले जो हमेशा पूछे जाते हैं वो प्रश्न आपको दिखाई मिल जाते हैं, ठीक है। तो उनतालीस यहाँ पर पूछा है, कनक कनकते सौ गुनी मादकता अधिकाय, यहाँ पर उनतालीस का ऑप्शन राइट आपका जवाब सही हो जाएगा, बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका यमक अलंकार हो जाएगा, ठीक है, यमक अलंकार हो जाएगा, कनक कनक, ठीक है ना, समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्रग उलझत कुटुंब, देखो दोबारा से क्वेश्चन वही आपका आ गया चालीस नंबर। हमने बताया था कि देखो अभी यही पर द्रग उलझत आपका यहाँ पर दिया था क्वेश्चन, ये वाला आपका दिया है, यहाँ पर दिया है असंगति, ठीक है, अड़तीस नंबर। और यहाँ पर आपका देखो असंगति आपका चालीस नंबर दिया है, ठीक है, ये आपका दिया चालीस, तो आपका कौन यहाँ पर असंगति, ठीक है। देखो क्वेश्चन बार बार रिपीट हो जाएंगे तो आसानी से आपको याद हो जाएंगे। चलिए अगला है कि विभत्स का रस का स्थायी भाव बताने, यहाँ पर रस से संबंधित क्वेश्चन है। विभत्स रस का स्थायी भाव क्या होता है?
बीभत्स रस का स्थायी भाव होता है जुगुप्सा होता है, ठीक है, सी नंबर जुगुप्सा। अगला क्वेश्चन है कि अभी तो मुकुल मुकुट बंधा था माथ, हुए कल ही हल्दी के हाथ, खुले भी ना थे लाज के बोल, खिले थे चुम्बन शून्य का पोल, हाय रुक गया यही संसार, बना सिंदूर अनल अंगार, वाता हल लतिका वह सुकुमार, पड़ी है छिन्ना धार में निहित रस। यहाँ पर बताना है कौन सा आपका रस है। तो देखो यहाँ पर एक औरत की तुलना की जा रही है जो अभी शादी हुई, अभी हाथ हल्दी हुई थी उसके, और अभी उनके जो पति है उनका देहांत हो जाता है। तो यहाँ पर आपका कौन सा रस हो जाएगा भाई? करुण रस हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वीर रस का स्थायी भाव बताइए, तैतालीस नंबर। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? उत्साह होता है, very good, C number. Next question दिया है कि मन की उत, मन की उत्पन्न वेदना मन ही मन में बहती थी, चुप रहकर अंतर मन में कुछ मौन व्यथा कहती थी, दुर्गम पथ पर चलने का वो संबल छूट गया, अविचल अविकल वह प्राणी भीतर से टूट गया। यहाँ पर बताना है कि कौन सा रस है आपका, चवालीस नंबर। और यहाँ पर भी उसी से जुड़ी हुई ये भी पंक्ति आपकी है, जो कि ऑप्शन आपका हो जाएगा करुण रस हो जाएगा, ठीक है, करुण रस हमने पढ़ाया है, जो रेगुलर बच्चे रहते हैं उनको कतई दिक्कत नहीं होगी। चलिए, सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? सर्वश्रेष्ठ रस किसे मानते हैं? और यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ रस होता है आपका श्रृंगार रस, ठीक है, बी नंबर आपका हो जाएगा श्रृंगार रस को। अगला, उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। यहाँ पर पंक्ति में जो रस है वो आपका कौन सा है? छियालीस नंबर। तो यहाँ पर याद रखिए आपके कृष्ण और अर्जुन के संवाद की बात है। जब अर्जुन को गुस्सा आया था तब की बात किया गया है, और जब गुस्सा आता है तो वहाँ पर आपका रौद्र रस होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगर यहाँ पर अलंकार पूछ लेता तो अलंकार का जवाब भी दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मानो है, अर्थात जो आपके रस होते हैं और अलंकार के जो उदाहरण होते हैं एक ही होते हैं, बस वहाँ पर रस निकालना होता है, यहाँ पर अलंकार में आपको पूछा है। तो देखो मानो शब्द दिया अर्थात उत्प्रेक्षा अलंकार के उदाहरण उदाहरण है, और यही उदाहरण आपके रस में होता है, रौद्र रस में होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी साहित्य का नवा रस कौन सा है? चलिए हिंदी साहित्य का नवा रस क्या है आपका? चलिए यहाँ पर सही जवाब सैंतालीस का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, याद रखिए शांत रस को बोलते हैं, ठीक है, शांत रस को बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस रस का संचारी उद्दीपन विभाव बादल की घटाएं, कोयल का बोलना, बसंत आदि होते हैं।
देखिए बादल की घटाएं, कोयल का बोलना, बसंत आदि ये जो होते हैं ये संचारी भाव को उत्पन्न होते हैं। किसमें होते हैं? तो भैया श्रृंगार रस होता है, जब प्यार होता है, ठीक है, तब आपको बादल की घटाएं, कोयल की बोलना, बसंत, ये बहुत अच्छे लगते हैं। अर्थात यहाँ पर जो व्यू, जो श्रृंगार आपका श्रृंगार रस है, इसके दो पार्ट होते हैं, तो आपका यहाँ पर जो श्रृंगार रस है आपका ये हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला है, किस रस का संचारी भाव उग्रता, गर्व और हर्ष होता है? ठीक है, उग्रता हो, गर्व हो, हर्ष हो, ये जो आपको मिलेगा वो आपके वीर रस में मिलता है, ठीक है, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयु असूया में किस वर्ग में आएगा? असूया इनमें से किस वर्ग में आएगा? असूया, तो असूया एक संचारी भाव है, ठीक है, संचारी भाव है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, संचारी भाव। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, छंद से संबंधित प्रश्न दिए हैं। घनाक्षरी छंद, जो घनाक्षरी छंद होता है ये किसके अंतर्गत होता है? घनाक्षरी छंद, तो घनाक्षरी छंद होता है आपके, इनमें वर्ण गिने जाते हैं और जहाँ वर्ण गिने जाते हैं उसको हम लोग वर्णिक छंद कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चरणों में वर्णों की संख्या कम से अधिक के आधार पर इन वर्णिक छंदों का सही अनुक्रम बताइए। यहाँ पर कम से अधिक की ओर जाना है और हमने आपको बताया भी था कि वर्णों में देखिए बावन नंबर यहाँ पर जवाब देखिए, इंद्रवज्रा, वसंतलिका, मंदक्रांता, शार्दुला और क्रीडिंत, ये आपके बिल्कुल क्रम से हैं, ठीक है, आपका डी नंबर हो जाएगा। हाँ, आज टॉपिक में प्रॉब्लम हो रही है और जिस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम होती है तो आज ही आपको इस टॉपिक को कंप्लीट करना है, ठीक है। कसम खा लीजिए कि जो टॉपिक में आपको दिक्कत होती है उस टॉपिक को खुद से आपको किसी भी प्रकार से उसको कंप्लीट करना है ताकि दूसरे दिन आपको दिक्कत ना आ पाए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि चरण में मात्राओं की संख्या कम से अधिक के आधार पर मात्रिक छंदों का अनुक्रम बताना है, कम से अधिक बताना है, ठीक है। अर्थात कम से अधिक यहाँ पर जाएंगे वो आपका देखिए चौपाई में सोलह होती हैं, है ना, पीयूष वर्ध, फिर ओला हो गया, फिर फिर आपका यहाँ पर चौपाई, अर्थात यहाँ पर कह सकते हैं चौपाई, पीयूष वर्ग, फिर ओला, फिर आपकी चौपाई, फिर से आ गया। यहाँ पर देखिए गीतिका, चौपाई, देखो आपको इससे पॉइंट पकड़ लेना है कि सबसे पहले चौपाई तो आता ही है, है ना, सोलह होती है, अदर किसी में तो होता नहीं है। इसके हिसाब से तिरपन का जवाब आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक है। पीयूष वर्ध एक नया पॉइंट आपको यहाँ पर है, फिर ओला है, यहाँ पर एक नया स्टार्ट में रख दिया है, लेकिन ये तीन क्रम आपको मिल रहे हैं, इसके अनुसार आपको लगा देना है। इनमें से कौन वर्णिक छंद है? चौवन नंबर कौन सा वर्णिक छंद है? तो वर्णों की गिनती होती है आपकी सवैया में, ठीक है, सवैया में होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा।
निम्न से कौन मात्रिक छंद है? अर्थात यहाँ पर मात्रा जो गिनी जाती है किसमें गिनी जाती है? तो देखो दोहा में भी मात्राएं गिनते हैं, चौपाई में गिनते हैं, रोला में गिनते हैं, अर्थात ये सभी हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, छंद शास्त्र के प्रणेता आचार्य माने जाते हैं। छंद शास्त्र के प्रणेता आचार्य जो माने जाते हैं वो कौन? छंद शास्त्र के प्रणेता, और ये आपके हैं कौन? पिंगल, ठीक है, पिंगल ऋषि आपके हैं, बी नंबर। वह सममात्रिक छंद जिसके प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं तथा प्रत्येक चरण में ग्यारहवीं और तेरहवीं मात्रा पर यति होती है, कौन सा छंद कहा जाएगा? सत्तावन नंबर, और सत्तावन का ऑप्शन राइट आपका जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा, ये आपका होता है आ, हाँ यहाँ पर रोला हो जाएगा, ठीक है, सत्तावन का आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर रोला हो जाएगा, ठीक है, रोला। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि रहमन चुप है बैठिए देख दिनन को फेर, जबनी के दिन आई हैं बनत न लगे हैं बैर। यहाँ पर छंद पूछा है अट्ठावन नंबर, तो अगर मात्रा लगाना चाहते हैं तो मात्रा भी लगा सकते हैं। हमने बताया था कि जो मात्राएं दो प्रकार की होती हैं, ठीक है ना, तो उनमें से देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, यहाँ पर तेरह मात्राएं, इनमें तेरह मात्राएं हैं, तो इधर आपकी ग्यारह होंगी, तेरह ग्यारह मात्रा आपके दोहा में होते हैं, ये नंबर हो जाएगा, ठीक है, लगा लीजिए, आसानी से लग जाएंगे। अर्धसम मात्रिक छंद का जो उदाहरण है वो आपका कौन है? अर्धसम मात्रिक जाति का जो छंद है वो आपका कौन है यहाँ पर? फिफ्टी नाइन, और फिफ्टी नाइन का ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर बी हो जाएगा, दोहा होगा, ठीक है, दोहा ऑप्शन राइट बी हो जाएगा। अगला है नगड़ मगड़ नगड़ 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 मगड़ यगड़ यगड़ के क्रम से आठ और सात की यति से पंद्रह मात्रा किस वर्णिक छंद की विशेषता है? नया प्रश्न जहाँ मिले आपको उसको स्क्रीनशॉट लेना है और उसका आंसर आपको यहाँ पर देखना है। यह आपका मालिनी है, ठीक है, ये उदाहरण आपको मिलेगा मालिनी का, डी नंबर। अब आपको दिए हैं आपको यहाँ पर जो कि प्रश्न दिए शब्दों का सही अर्थ चिन्हित करना है। द्विज का अर्थ होता है, द्विज का अर्थ क्या होता है? इजी क्वेश्चन अब आ, आ चुके हैं आपके। द्विज का अर्थ होता है ब्राह्मण भी होता है, दांत भी होता है, पक्षी भी होता है, अर्थात इनमें से सभी डी नंबर आपका हो जाएगा। अगला है रज्जु शब्द का हिंदी में अर्थ क्या है? रज्जु शब्द का हिंदी में अर्थ क्या होता है? रज्जु शब्द का जो प्रयोग होता है यह आपका होता है रज्जु मतलब रस्सी होता है, ठीक है, सी नंबर आपका हो जाएगा रस्सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निशीथ का उपयुक्त अर्थ बताइए। निशीथ का अर्थ क्या होगा? तिरसठ नंबर। तो निशीथ का मतलब होता है, याद रखिएगा दोस्तों, कि अर्धरात्रि के समय को हम लोग निशीथ बोलते हैं, आपका ए नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकृत शब्द का समभिन्नार्थक शब्द क्या है? आकृत शब्द का समभिन्नार्थक शब्द क्या बनेगा? चौसठ नंबर।
तो इसका बनता है चित्र, ठीक है, जवाब आपका सी हो जाएगा। आकृत शब्द का भिन्नार्थक शब्द आपका देखिए बनावट होगा, वस्त्र या ये, लेकिन चित्र नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन अनेकार्थक शब्द की श्रेणी में नहीं आता है? अनेकार्थिक शब्द की श्रेणी में अर्थात उसके अनेक अर्थ आपके नहीं होते हैं। किसके नहीं होते हैं? तो ये नहीं होते हैं आपके किरण के, ठीक है, किरण के अनेक अर्थ नहीं होते हैं, बल्कि अंबर के, वस्त्र के, आकाश के होते हैं, लेकिन किरण के नहीं होते हैं। कौन अनेकार्थक श्रेणी का नहीं है? सिक्सटी सिक्स का जवाब। अगर टफ लगता है तो आज ही पढ़ाई कर, कर शुरू कर दीजिए, जो टॉपिक में दिक्कत आ रही है, ठीक है, दस पंद्रह दिन पढ़िए, आपको टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका छाछठ का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, दूध, ठीक है, दूध के अनेकार्थक आपके नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन गैर अनेकार्थक श्रेणी का शब्द है? गैर अनेकार्थी शब्द का श्रेणी का शब्द है आपका गैर अनेकार्थी। तो यहाँ पर सिक्सटी सेवन का जवाब आपका सी हो जाएगा, ब्राह्मण, ठीक है, ब्राह्मण ये गैर अनेकार्थक श्रेणी का शब्द है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, द्विज के अनेकार्थक शब्दों में से निम्न से कौन एक शब्द नहीं आता है? द्विज में अभी हमने बताया था ब्राह्मण, पक्षी, दांत ये तो होते हैं, लेकिन आपका विदेह नहीं होता है, ठीक है, डी नंबर आपका हो जाएगा। अगला है, भक्ति का अर्थ नहीं है। भक्ति का अर्थ क्या नहीं होता है भाई? तो भक्ति मतलब सेवा करना होता है, पूजा करना होता है, श्रद्धा करना होता है, लेकिन कविता करना नहीं होता है, ठीक है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पानी का भी अर्थ देता है? पानी का अर्थ जो देता है वो आपका कौन है? तो पानी का अर्थ देता है आपका वन, ठीक है, पानी का अर्थ जो आपका देता है अर्थ वो वन देता है, याद रखिएगा बी नंबर आपका हो जाएगा। अब यहाँ पर शुद्ध वर्तनी आपको दिया है, शुद्ध वर्तनी आपकी क्या हो जाएंगी? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर शुद्ध जो आपका दिया है कौन सा नंबर दिया है, इकहत्तर नंबर। यहाँ पर देखिए पूजनीय होता है, पूजनीय नहीं होता है, पूजनीय होता है, ठीक है, पूजनीय ये होता है शुद्ध, ठीक है। तो इस प्रकार से तो पहला गलत हो गया। उज्ज्वल में देखते हैं, उज्ज्वल में वह बना होता है, इस प्रकार से गलत, लेकिन जो ज्योत्सना ये भी देखो गलत है। पार्स पारि परिपार्श्विक ये आपका सी नंबर सही है। अगला है शुद्ध शब्द का चयन करिए। यहाँ पर निर्लिप्त जो लिखा जाता है किस प्रकार से लिखे, निर्लिप्त, और निर्लिप्त जो लिखते हैं याद रखिएगा ये जो आपका होता है सी नंबर इस प्रकार से लिखे जाएगा, ठीक है। चलिए शुद्ध वर्तनी वाले यहाँ पर शब्द बताना है। इच्छा द्रुम, इच्छा द्रुम जो आपका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, तिहत्तर का जवाब। तो इच्छा द्रुम आपका हो जाएगा ऑप्शन सी नंबर, ये इस प्रकार से लिखा जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा कौन सा, सी नंबर। चलिए शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, चौहत्तर नंबर। यहाँ पर दुर्विक्त, दुरुक्ति जो आपका हो जाएगा कौन सा, दुरुक्ति, दुरुक्ति, यहाँ पर देखिए सही कौन सा मिल रहा है आपको, चौहत्तर का जवाब यहाँ पर आपको देखिए ये वाला और ये वाले में कोई परिवर्तन या अंतर सेम दिख रहे हैं, बिल्कुल सेम है। जी हाँ, बिल्कुल सेम है। यहाँ पर दो आपके ऐसे शब्द हैं जो आपके यहाँ पर सही हैं, ठीक है, दोनों ही आपके सही हैं, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही हैं, ठीक है। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। पचहत्तर नंबर, यहाँ पर विस्मृत जो लिखा जाता है, याद रखिए विस्मृत ये इस प्रकार से लिखते हैं, ठीक है, विस्मृति, विस्मृत इस प्रकार से लिखते हैं, डी नंबर आपका हो जाएगा। ये टॉपिक को थोड़ा सा आपको बस रिवीजन करना है और एक दो बार देखेंगे तो टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, हम आपको बेसिक भी कंप्लीट करवा देंगे, ठीक है, ये टेस्ट आपकी कंप्लीट करा के आपको यहाँ पर बेसिक भी कंप्लीट करा देंगे। चलिए यहाँ पर जो सही जवाब है छिहत्तर नंबर वो कौन सा है? जगत प्राण इस प्रकार से लिखते हैं, सी नंबर आपका इस प्रकार से लिखते हैं, ठीक है, सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तनी की दृष्टि से इसमें से अशुद्ध शब्द बताइए। वर्तनी की दृष्टि से यहाँ पर अशुद्ध पूछा है, तो देखो यानी होता है, यनी नहीं होता है, ठीक है, आपको दिख गया ए नंबर आपका है, यनी नहीं होता है, यानी होता है, इस प्रकार से यहाँ पर ए नंबर आपका हो जाएगा। निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्द बताइए। जिजीविषा, जिजीविषा किस प्रकार से लिखते हैं भाई, अठहत्तर नंबर। और जिजीविषा देखिए ऑप्शन आपका बी यहाँ पर जो सही है बिल्कुल जी जी वी सा इस प्रकार से लिखते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक शब्द की वर्तनी अशुद्ध है वह कौन सा है? तो एक शब्द की वर्तनी अशुद्ध है, ये आपका शब्द हो जाएगा सेवेंटी नाइन का ऑप्शन राइट। आपका जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका, देखिए कव इत्री, यहाँ पर ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, का वी इत्री। कौन सा सही होगा भाई, कौन सा होगा भाई? बी नंबर होगा, ठीक है, गलती मत करना, बी नंबर आपका होगा कवयित्री, इस प्रकार से लिखते हैं, दो मात्राएं होती हैं। चलिए ठीक है, गलतियां बहुत होती हैं इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला आपका कौन सा यहाँ पर है, अस्सी नंबर। और यहाँ पर अस्सी का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, आशीर्वाद। आशीर्वाद आपका इस प्रकार से होता है, सी नंबर आपका हो जाएगा आशीर्वाद, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञा से संबंधित आपका यहाँ पर बताना है संज्ञा शब्द, ठीक है। चलिए दिया है कि आपका घर जिस शहर में है उस शहर का नाम संज्ञा का कौन सा भेद होगा? शहर शब्द, और शहर शब्द जो आपका आता है वो आपका कौन सा होता है यहाँ पर इक्यासी नंबर, तो वो शहर एक पर्सनल एक ही होता है जिसको हम व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत रखते हैं। जैसे कानपुर, फतेहपुर, ये जो शब्द होते हैं एक वो आपके व्यक्तिवाचक में होते हैं, ठीक है। हमारे देश में जयचंदों की कमी नहीं है। जयचंदो शब्द जो दिया है, जयचंदो संज्ञा के किस शब्द के अंदर जो जयचंद दिया है, देखो जयचंदो दिया है, तो ये आपका आएगा जातिवाचक में, ठीक है। एक जयचंद की बात नहीं है, ढेरों जयचंदों की बात है, उनसे तुलना की गई है, यहाँ पर आपका जातिवाचक होगा। सुंदरता में संज्ञा है, सुंदरता में संज्ञा क्या हो जाएगी? सुंदरता, सुंदरता यहाँ पर जो संज्ञा हो जाएगी आपका जवाब यहाँ पर तिस, यहाँ पर सुंदरता में जो हो जाएगी बिल्कुल सही है, भाववाचक हो जाएगा, ठीक है, सुंदरता में भाववाचक होगा। चलिए अगला है मित्र का भाववाचक बताइए। मित्र का भाववाचक क्या बनता है? मित्र का भाववाचक बनता है मित्रता, ठीक है, सी नंबर मित्रता। संज्ञा का प्रकार नहीं है, संज्ञा का प्रकार नहीं है भाई, पचासी नंबर। संज्ञा देखिए व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाई देशवाचक कोई संज्ञा होती क्या? नहीं होती ना, सी नंबर। अगला है भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं, कौन कौन आते हैं? छियासी नंबर, छियासी का जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा गुण दोष। गुण दोष ये भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आती है, याद रखिए जहां पर गुण और दोष की बात करें वो आपके भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। बुढ़ापा शब्द में कौन सी संज्ञा है? बुढ़ापा शब्द में कौन सी संज्ञा है? सत्तासी नंबर, वेरी गुड, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा भाववाचक संज्ञा। हरियाली में जो संज्ञा है वो कौन सी है? हरियाली, हरियाली में बिल्कुल सही है, भाववाचक संज्ञा ऑप्शन सी हो जाएगा। देखो जो चीज सरल है उसको हम समय नहीं लगाएंगे। राज्यपाल में कौन सी संज्ञा है, इसमें जवाब दीजिए। राज्यपाल नवासी के नंबर, तो राज्यपाल देखो एक तो होते नहीं है, है ना, अर्थात कह सकते हैं कि उनकी एक जात जैसी होती है, उनको हम लोग राज्यपाल बोलेंगे, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अगर बोल देते उत्तर प्रदेश के राज्यपाल तो हम व्यक्तिवाचक कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर राज्यपाल की, यहाँ पर यह कि राज्यपाल जो हैं वो कई हो सकते हैं, अर्थात जातिवाचक की बात करें। फिसलन क्या है? फिसलन, और फिसलन यहाँ पर जो हो जाएगा नब्बे का जवाब फिसलन, ये आपका हो जाएगा संज्ञा शब्द है, ठीक है। नब्बे का जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका सी नंबर संज्ञा। अब आपको रचना से संबंधित दिए हैं बेहतरीन प्रश्न कि मधुमालती की रचना किसने की? मधुमालती की रचना किसने किया है? इक्यानवे नंबर, तो यहाँ पर जवाब आपका हो जाएगा इक्यानवे का सी नंबर, ये मंझन जी की है, ठीक है, मंझन जी की है रचना मधुमालती। अगला है पौम चरित्र किसकी रचना है? बहुत ही अच्छी क्वेश्चन आपका है, पौम चरित्र रचना। यहाँ पर जवाब हो जाएगा शंभु, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा, शंभु जी की रचना है पौम चरित्र चरिव। माटी की मूर्ति नामक रेखा चित्र किसने लिखी है? माटी की मूर्ति किसने लिखा है? राम वृक्ष बेनीपुरी, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है कि सुजान विनोद के रचनाकार, सुजान विनोद के रचनाकार कौन है? चौरानवे नंबर, और जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी नंबर देव, ठीक है। सुजान विनोद के रचनाकार आपके हैं विनोद। नेक्स्ट क्वेश्चन, परमाल रासो की रचना किसने की? परमाल रासो की रचना किसने की यहाँ पर? पंचानवे का जवाब यहाँ पर सही हो जाएगा आपका ऑप्शन राइट आपके बी, जो जगनिक हैं, ठीक है, जनकवि जगनिक जी ने परमाल रासो की रचना किया है। विज्ञान गीता की रचना किसने की? विज्ञान गीता की रचना किसने की? तो ये किया आपकी केशवदास ने। सी नंबर आपका हो जाएगा केशवदास। अगला है प्रबंध चिंतामणि के रचयिता का नाम। प्रबंध चिंतामणि के रचयिता जो आपके हैं वो कौन? तो प्रबंध चिंतामणि के रचयिता आपकी मेरुतुंग हैं, ठीक है, मेरुतुंग ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। प्रबोध पचासा ग्रंथ के रचयिता कौन है? प्रबोध पचासा ग्रंथ के रचयिता हैं, ये रचयिता है आपके पद्माकर, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि प्रिया के रचनाकार का नाम बताइए। कवि प्रिया के रचनाकार का नाम तो भाई क्या है? केशव है, ठीक है, कवि प्रिया के रचनाकार केशवदास है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला है अष्टयाम के रचयिता कौन है? अष्टयाम के रचयिता कौन है? यहाँ पर हंड्रेड नंबर, तो यहाँ पर हंड्रेड नंबर का हो जाएगा अष्टायाम के रचयिता आपके नाभादास है, ठीक है, नाभादास। ये हिंदी के हुए। अब आपको लगाना है जीके का टेस्ट, ठीक है, एक ही वीडियो में आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे, डेली आपको ऐसे करना है। चलिए हम लोग यहाँ पर जीके के टेस्ट लगाते हैं। चलिए यहाँ पर आपका प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? फटाफट जवाब दीजिए, सभी लोग पढ़े हुए हैं प्रश्नों को। चलिए यहाँ पर सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है, यहाँ पर जवाब ऑप्शन राइट। देखिए कालीबंगन है, रोपड़ है, लोथल है, लेकिन पाटलिपुत्र नहीं है। जवाब आंसर आपका हो जाएगा आपका सी, पाटलिपुत्र, ठीक है, पाटलिपुत्र, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया आपसे यहाँ पर कि उपनयन समारोह से क्या तात्पर्य है? उपनयन समारोह से क्या तात्पर्य है? यहाँ पर टू का जवाब देना है। तो उपनयन समारोह मतलब होता है ऑप्शन सी, बच्चे को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है, ठीक है, यहाँ पर बच्चे को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है, ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, ठीक है। और प्राचीन समय से आज तक देखा जाए तो आज के समय में भी संस्कार का स्वरूप बिल्कुल बदल चुका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि पाली में बौद्ध ग्रंथों को आमतौर पर त्रिपिटक यानी थ्री फोल्ड बास्केट कहा जाता है, इनमें से कौन सा त्रिपिटकों में से नहीं है? थ्री का जवाब दीजिए सभी लोग। चलिए थ्री का ऑप्शन राइट यहाँ पर आपका जवाब। देखिए अभिधम्म पिटक भी होता है, सुत्त भी होता है और विनय पिटक होता है, लेकिन उपशाखा पिटक ये आपका त्रिपिटक में शामिल नहीं है, ठीक है, जिसका जवाब सी है, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन कि बारहवीं शताब्दी के आरंभ में दिल्ली पर किसका शासन था? बारहवीं शताब्दी के आरंभ में किसका, दिल्ली पर किसका शासन था? फोर का जवाब दीजिए।
तो यहाँ पर बारहवीं शताब्दी के आरंभ में वेरी गुड जवाब आ रहे हैं और यहाँ पर जवाब आपका हो जाएगा तोमर वंश, ठीक है, ए नंबर आपका हो जाएगा तोमर वंश का शासन था, ठीक है। और अनंगपाल दिल्ली के तोमर वंश के साथ संस्थापक भी थे, ठीक है, अनंगपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि इनमें से किसने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना की? किसने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना की है यहाँ पर? फाइव का जवाब। और फाइव का ऑप्शन राइट यहाँ पर आपका जो अकबर की नीति का आलोचना किया है वो आपका किया आपके बदायूनी ने, ठीक है, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, बदायूनी ने किया है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि वास्को डिगामा किस वर्ष कालीकट में उतरा था? वास्को डिगामा किस वर्ष कालीकट में उतरा था? सिक्स नंबर। और सिक्स का जवाब यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा चौदह सौ अट्ठानवे, ठीक है। वास्को डिगामा कालीकट में कब उतरा था? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में उतरा था। वास्को डिगामा जो कि समुद्री मार्ग द्वारा भारत आने वाला तथा उत्तर महासागर द्वीप के पास पहुँचने वाला पहला आपका यूरोपीय नाविक था आपका वास्को डिगामा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपसे कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस शहर में पहली बार अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस शहर में पहली बार अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना किया? सेवन नंबर। चलिए सेवन का ऑप्शन राइट आपका जवाब ये हो जाएगा बॉम्बे, अर्थात अब इस समय आपका मुंबई बोला जाता है वर्तमान में, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर आर्य समाज के समान संबंधित, आर्य समाज से संबंधित हिंदू सुधार आंदोलन शुरू किया था और अठारह सौ पचहत्तर में कह सकते हैं बॉम्बे अर्थात मुंबई में दयानंद सरस्वती ने यहाँ पर कह सकते हैं ये स्थापना भी किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि यहाँ पर खाली स्थान बनना है। भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन सुधार शुरू करने वाले जो भारतीय नेता थे, भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन जो शुरुआत किया था किसने किया था? तो यहाँ पर जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी राजा राम मोहन राय, ठीक है। राजा राम मोहन राय भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले भारतीय नेता थे, ठीक है। ये मानवतावादी एवं विश्व बंधुता से गहरी आस्था थी इनकी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपसे कि महात्मा गांधी भाप से चलने वाले जहाज एम एस सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका पहुँचे थे। एम एस सफारी द्वारा पहुँचने थे आपके कहाँ पर पहुँचे थे? नाइन का जवाब देना है आपको। चलिए नाइन का ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा डरबन, ठीक है। महात्मा गांधी अठारह सौ तिरानवे में भाप से चलने वाले जहाज आपके एस एस सफारी है, ठीक है, एस एस सफारी है सॉरी, तो यहाँ पर दक्षिण अफ्रीका के डरबन पहुँचे थे और वह दक्षिण अफ्रीका के भारतीय समुदाय के नेता बने थे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किसने पहले 1935 में संविधान सभा का सुझाव प्रस्तावित किया था? संविधान सभा का प्रस्ताव जो आपके या सुझाव प्रस्तावित किया था? किसने किया था यहाँ पर? टेन का जवाब। और टेन का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा D number M N Roy ने किया था, ठीक है, एम एन राय ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? चलिए इजी क्वेश्चन है, संविधान सभा के पहले अध्यक्ष पूछा है और पहले अध्यक्ष जो कि अस्थायी अध्यक्ष थे आपके doctor Sachchidanand Sinha, option right आपका बी हो जाएगा, ठीक है। और ये पहली बैठक जो संविधान सभा की बैठक बनी बैठी थी वो 9 दिसंबर 1946 को बैठी थी, ठीक है। तब ये आपके अस्थायी अध्यक्ष बने थे और स्थायी अध्यक्ष बने थे कि आपके जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वो 11 दिसंबर 1946 को बने थे, जो आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में किया गया था? भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में किया गया? बारह नंबर। और बारह का ऑप्शन राइट यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट यहाँ पर आपका उन्नीस सौ छप्पन हो जाएगा, डी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। जिसमें से आंध्र प्रदेश आपका पहला राज्य बना था जो कि भाषाई आधार पर आपका बना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद विधिक समता यानी कानून के सामने समानता से संबंधित है? यानी कानून के सामने समानता से संबंधित है, तेरह का ऑप्शन। और तेरह का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए हो जाएगा आपका चौदह, ठीक है। चौदह आपका जो अनुच्छेद चौदह है विधि के समक्ष समता के अधिकार से संबंधित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर, नीलम संजीव रेड्डी भारत के जो राष्ट्रपति थे किस नंबर के थे? नीलम संजीव रेड्डी भारत के राष्ट्रपति किस नंबर के थे? जवाब यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन राइट बी नंबर, छठवें नंबर के थे, ठीक है। छठवें नंबर के राष्ट्रपति बने थे और उनका कार्यकाल जो चला था वो आपके 25 जुलाई 1977 से 25 जुलाई 1982 तक इनका रहा है कार्यकाल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है? पंद्रह नंबर। चलिए उपराष्ट्रपति का चुनाव पूछा है और यहाँ पर जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट सी अनुच्छेद छाछठ, ठीक है। अनुच्छेद छाछठ के तहत उपराष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि लोकसभा की सदस्यता के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु का निर्धारण क्या है? लोकसभा की सदस्यता के लिए जो उम्मीदवार होती है उनकी न्यूनतम आयु कितनी होती है? इजी क्वेश्चन आपके लिए है और जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बीस, सॉरी पच्चीस वर्ष। पच्चीस वर्ष होती है लोकसभा के सदस्यों की और तीस वर्ष होती है राज्यसभा के सदस्यों की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल में अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? केंद्रीय मंत्रिमंडल में कितने आपके मंत्री हो सकते हैं अधिकतम? यहाँ पर जवाब सत्रह का।
सत्रह का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ये हो जाएगा लोकसभा की कुल संख्या का पंद्रह परसेंट, ठीक है, ए नंबर आपका हो जाएगा लोकसभा की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत आपके सदस्य यहाँ पर हो सकते हैं। ये संशोधन कब किया गया था? तो ये संशोधन आपका इक्यानवे, ठीक है, इक्यानवे नंबर जो संविधान संशोधन 2003 में कहा गया था, ठीक है। और देखा जाए तो संपूर्ण सदस्य संख्या चालीस है, वह मंत्रिपरिषद सदस्य संख्या अधिकतम बारह हो सकती है। मतलब कह सकते हैं ये पॉइंट आपको आंसर याद रखना है जो आपका ए नंबर आपका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत में किसी राज्य के राज्यपाल का नियुक्ति प्राधिकारी निम्नलिखित में से कौन होता है? भारत में किसी राज्य के राज्यपाल का नियुक्ति प्राधिकारी निम्नलिखित में से कौन होता है? अठारह नंबर, तो ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं भारत के राष्ट्रपति, ठीक है, भारत के राष्ट्रपति यहाँ पर कह सकते हैं कि नियुक्ति करते हैं और उन्हीं के प्रसाद पर्यंत वो बने भी रह सकते हैं, ठीक है। वैसे तो कार्यकाल वो राज्यपाल का पाँच वर्ष होता है, लेकिन ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अर्थात उनके अनुसार, उनके विश्वास के अनुसार ये वहाँ पर बने भी रह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर, भारतीय राज्यों में मुद्रा बिल होने के लिए एक बिल को कौन प्रमाणित करता है? भारतीय राज्यों में मुद्रा बिल होने के लिए एक बिल को कौन प्रमाणित करता है? उन्नीस नंबर, और उन्नीस का ऑप्शन राइट आपका जवाब यहाँ पर आपका ए हो जाएगा, राज्य विधानसभा का अध्यक्ष, ठीक है। मुद्रा बिल होने के लिए एक बिल जो प्रमाणित करता है वो आपका राज्य विधानसभा का अध्यक्ष करता है, ठीक है। ट्वेंटी और सॉरी उन्नीस का ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण उपलब्ध है। भारत में महिलाओं के लिए जो आरक्षण उपलब्ध है वो आपके कहाँ पर देख सकते हैं, बीस नंबर, तो ये आपके पंचायती राज निकायों में, ठीक है, पंचायती राज निकायों में ये आपका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि इक्कीस जून को दोपहर को सूर्य की स्थिति एकदम सिर के ऊपर कहाँ पर होती है? सिर के ऊपर पूछा है और सिर के ऊपर मतलब आपका हो जाएगा यहाँ पर तेईस दशमलव पाँच उत्तरी, ठीक है, साढ़े तेईस आपका हो जाएगा। ये उत्तरी अक्षांश है जो कर्क रेखा है। और यहाँ पर इक्कीस जून को पता है कि इक्कीस जून को कर्क रेखा सूर्य के ठीक सामने होती है, ठीक है, और इस स्थिति को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है, इसके लंबवत होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि ग्रीनलैंड कहाँ स्थित है? ग्रीनलैंड कहाँ स्थित है? बाईस नंबर, ग्रीनलैंड, तो ये आपका स्थित है आपके उत्तरी अटलांटिक महासागर में, ठीक है, उत्तरी अटलांटिक महासागर, इसे अंध महासागर भी कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि समुद्री जल का औसत खारापन होता है। समुद्री जल का औसत खारापन जो होता है कितना होता है? तो तेईस का ऑप्शन राइट आपका जवाब यहाँ पर सी हो जाएगा, तीन दशमलव पाँच प्रतिशत होता है। याद रखिएगा ये औसत खारापन है, ठीक है, मतलब सागरीय जल में घुले हुए पदार्थ में भार उसके जल के भार के अनुपात को सागरीय लवणता कहते हैं, ठीक है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि विश्व में सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान कौन सा है? विश्व में सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान ट्वेंटी फोर, चलिए सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान आपका कौन है? तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, ये आपका सहारा है, ठीक है, बी नंबर सहारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, इनमें से कौन सा यूरोपीय देश है? यूरोपीय देश इनमें से बताइए कौन सा है यूरोपीय देश। और यहाँ पर यूरोपीय देश आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर आपका बुल्गारिया, ठीक है, बुल्गारिया, बुल्गारिया एक यूरोपीय देश है और इसकी राजधानी सोफिया है, जबकि सूडान, बेनिन और घाना ये अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि पेंटागोनिया कहाँ स्थित है? पेंटागोनिया कहाँ स्थित है? 26 नंबर पेंटागोनिया, और पेंटागोनिया जो स्थित है ये आपका है, आपका जवाब यहाँ पर आपका ए हो जाएगा अर्जेंटीना में, ठीक है, अर्जेंटीना में है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस नदी का समागम अरब सागर में होता है? अर्थात कौन सी नदी है जो आपके अरब सागर में गिरती है? 27 का ऑप्शन, और ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर ये हो जाएगा नर्मदा नदी, ठीक है, नर्मदा नदी है जो कि आपके अरब सागर में गिरती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किस भारतीय वैज्ञानिक ने नॉर्मन बोरलाग के साथ सहयोग किया जिसकी परिणति भारत में हरित क्रांति के रूप में हुई? तो नॉर्मन बोरलाग के साथ सहयोग किया और भारत में हरित क्रांति के रूप में जो आपके जन्मे, अर्थात यहाँ पर आपका डी हो जाएगा एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। नॉर्मन बोरलाग हैं, ये विश्व हरित क्रांति के जनक हैं, और जो आपके एम एस स्वामीनाथन इनको भारत की हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, ठीक है। और हरित क्रांति जो आपकी स्टार्ट हुई थी भारत में उन्नीस सौ छाछठ से सड़सठ के बीच हुई थी, ठीक है, छाछठ से सड़सठ। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली संस्था कौन है? भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली जो संस्था है वो आपकी कौन सी है? तो आपका 29 का जवाब यहाँ पर सही क्या हो जाएगा भाई? 29 का सही ऑप्शन, चलिए सही ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, ठीक है, डी नंबर केंद्रीय सांख्यिकी संगठन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में निम्न से क्या अप्रत्यक्ष कर की श्रेणी में है? अप्रत्यक्ष कर की श्रेणी में किसे रखा गया है यहाँ पर? देखिए अप्रत्यक्ष कर, और अप्रत्यक्ष कर दे सकते हैं ये जो आपका रखा गया है ऑप्शन बी आपके सेवा कर को, ठीक है, सेवा कर को अप्रत्यक्ष कर के रूप में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पर, 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजाति जनसंख्या नहीं है? किस राज्य में जनजाति जनसंख्या नहीं है? 31 नंबर, और यहाँ पर जनजाति जनसंख्या नहीं है वो आपकी कौन सी? तो यहाँ पर आपके ऑप्शन ए हो जाएगा हरियाणा में, ठीक है, हरियाणा में आपकी जनजाति जनसंख्या आपकी नहीं है, ठीक है। और अगर हरियाणा के अलावा देखा जाए तो पुदुचेरी, दिल्ली और आपके चंडीगढ़, पंजाब में भी कोई अनुसूचित जाति आपके नहीं है। पांच ऐसे राज्य जहाँ पर अनुसूचित जाति आपकी निवास नहीं करती है। अगला क्वेश्चन है, कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन किस मंत्रालय के अधीन है? अटल मिशन, और अटल मिशन जो आपका मंत्रालय के अधीन है, किस, आ, किस मंत्रालय के अधीन?
जवाब हो जाएगा आपका ए नंबर, आवास और शहरी मामले, ठीक है, आवास और शहरी शहरी मामले के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयुक्त किया जाता है, कृत्रिम वर्षा के लिए जो प्रयुक्त किया जाता है क्या? तो silver iodide, very good, option आपका सी हो जाएगा, सिल्वर आयोडाइड का उपयोग कृत्रिम वर्षा के लिए किया, किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर एक होता है सिल्वर नाइट्रेट, सिल्वर नाइट्रेट होता है जो अंगुली पर निशान लगाए जाते हैं ना, वोट जब देने जाते हैं तो इसका उपयोग होता है मतदाता के समय जो अंगुली पर लगाया जाना निशान होता है वो सिल्वर नाइट्रेट का होता है, ठीक है। इसे लूनर कास्टिक कहते हैं, ठीक है, लूनर कास्टिक भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोनोजाइट किसका अयस्क है? मोनोजाइट किसका अयस्क है? चौंतीस नंबर मोनोजाइट, और मोनोजाइट किसका अयस्क है? यहाँ पर जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी नंबर, आपका थोरियम का है, ठीक है। मोनोजाइट थोरियम का प्रमुख अयस्क है, या केरल के मालाबार समुद्री तटीय मोनोजाइट में सर्वाधिक पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि क्लोरोफिल जलाया जाए तो कौन सा तत्व शेष बचेगा? क्लोरोफिल, क्लोरोफिल को अगर जला देते हैं तो इसमें शेष जो तत्व बचेगा वो आपका बनेगा एमजी अर्थात मैग्नीशियम, ठीक है, एमजी बचेगा, ठीक है। और ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें पाया जाता है, ठीक है, भस्म के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम ये रोग देखने को मिलता है। देखिए कौन सा रोग है, तो यहाँ पर जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, वर्णांधता अर्थात कलर ब्लाइंडनेस। ये रोग महिलाओं में नहीं होता है, अर्थात कलर ब्लाइंडनेस जो होता है ये आपके महिलाओं में देखने को नहीं मिलता है, ठीक है, डी नंबर। एक ही समय दोनों तरफ कौन सा प्राणी देख सकता है? एक ही समय दोनों प्राणी, मतलब दोनों तरफ ऐसा कौन सा प्राणी जो देख सकता है? यहाँ पर आपका जवाब सैंतीस का हो जाएगा ऑप्शन राइट, ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए नंबर गिरगिट, ठीक है। गिरगिट ऐसा है जो सरीसृप परिवार में है और एक ही समय में ये आपकी दोनों दिशाओं में देख सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, निम्नलिखित अंगों में से कौन सा अंग पित्त रस का स्रावण करता है? अर्थात पित्त रस जो निकलता है कहाँ से निकलता है? तो याद रखिए निकलता है आपके यकृत से, ठीक है, लेकिन संचित होता है, कलेक्ट होता है कहाँ पर? तो आपके पित्ताशय में कलेक्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपसे कि लाल रक्त कणिकाएं शरीर के किस भाग में बनती हैं? लाल रक्त कणिकाएं शरीर के किस भाग में बनती हैं? तो उनतालीस का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा option right, very good, option right आपका यहाँ पर बी हो जाएगा अस्थि मज्जा में, ठीक है, अस्थि मज्जा में बनती हैं आपकी लाल रक्त कणिकाएं, ठीक है। और जो अधिकतम देखा जाए इनका जीवन काल होता है 100 से 120 दिन के बीच इनका होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि उच्छादन अर्थात अनावरण पर किसी पदार्थ का वायु से नमी का अवशोषण करने के गुण को क्या कहते हैं? वायु से नमी को अवशोषण करने के गुण को क्या कहते हैं?
तो इसे बोलते हैं प्रस्वेदन, ठीक है, प्रस्वेदन ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, ठीक है, प्रस्वेदन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है ए एल यू का विस्तृत रूप क्या है? ए एल यू का विस्तृत रूप, तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका C arithmetic arithmetic logic unit, option right आपका सी सही हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि कंप्यूटर के कीबोर्ड में कितनी वर्णमालाओं की की होती हैं, कितनी मतलब कंप्यूटर के जो कीबोर्ड होती है उसमें वर्णमालाओं की कितनी की होती हैं, बयालीस नंबर। तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट यहाँ पर आपका सी, छब्बीस की होती हैं, ठीक है, छब्बीस की होती हैं वर्णमाला की। तथा देखा जाए कीबोर्ड में समानता तो एक सौ दो कीबोर्ड आपकी आती हैं, ठीक है, जो कि न्यूमेरिकल की, फंक्शन की, स्पेशल, ऐसी कुल मिला के एक सौ दो हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से कौन सा अजैविक नहीं है? कौन सा अजैविक नहीं है? तैंतालीस नंबर, और तैंतालीस का जवाब यहाँ पर अजैविक नहीं है आपका, देखिए पानी, मृदा, हवा, लेकिन कवक जो आपका है ये आपका अजैविक नहीं है, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि फ्लाई ऐश क्या है? फ्लाई ऐश, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। फ्लाई ऐश अर्थात इसे बोलते हैं उड़न राख। उड़न राख है, यहाँ पर जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन राइट सी हो जाएगा, ऐश के लघुकरण। तो देखिए ऐश के लघुकरण होते हैं, अर्थात उड़न राख ऐश के लघुकरण है। उड़न राख बहुत सी चीज़ें जैसे कोयला को जलाने से निर्मित पदार्थ में महीनकरण होते हैं, इस प्रकार से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारतीय वैज्ञानिकों द्वारा खोजी गई आकाशगंगाओं के सुपर क्लस्टर का नाम क्या है? आकाशगंगाओं के सुपर क्लस्टर का नाम क्या है जो कि भारतीय वैज्ञानिकों ने खोजा है? और इस सुपर क्लस्टर का जो नाम है वो आपका रखा गया ऑप्शन राइट यहाँ पर आपका डी नंबर सरस्वती रखा है, ठीक है, सरस्वती रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि मधुबनी कला कहाँ प्रसिद्ध है? मधुबनी कला कहाँ प्रसिद्ध है? तो मधुबनी यहाँ पर छियालीस का ऑप्शन राइट आपका जवाब यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन राइट आपके बी, आपकी मिथिला, मिथिला में प्रसिद्ध है जो कि बिहार में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस कब मनाते हैं? तो यहाँ पर सैंतालीस का ऑप्शन राइट आपका जनसंख्या दिवस मनाते हैं आपके ए नंबर ग्यारह जुलाई को मनाते हैं, ठीक है, ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस। पंद्रह अगस्त को तो आपको पता ही है स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। इकतीस अक्टूबर को अगर बात करें तो इंदिरा गांधी पुण्यतिथि होती है, राष्ट्रीय एकता दिवस भी मनाते हैं इकतीस अक्टूबर को, और बाईस मार्च को मनाते हैं विश्व जल दिवस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि वैश्विक स्तर पर प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था। वैश्विक स्तर पर प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो मनाया गया, ये मनाया गया था आपके बी इक्कीस जून दो हज़ार पंद्रह को प्रथम बार आपको मनाया गया था, ठीक है ना।
और यहाँ पर योग अंतर्राष्ट्रीय प्रथम स्तर पर ये आपका वैश्विक स्तर पर आपका मनाया गया था, ठीक है। और वैसे देखा जाए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने जाने की पहल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ही की गई थी। 27 सितंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपनी भाषण द्वारा दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर। आपसे अगला क्वेश्चन है कि ब्रिक्स देश का एक हिस्सा कौन सा राष्ट्र है ब्रिक्स देश में? और ब्रिक्स देश में आपका ब्राज़ील है और ब्राज़ील से यहाँ पर कह सकते हैं कि आपका जवाब डी आपका ब्राज़ील हो जाएगा, ठीक है। अर्थात तो ब्राज़ील में देखो ब्राज़ील हो गया, ये पांच आपकी कंट्री हैं, ठीक है। रूस, इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका, इस प्रकार से यहाँ पर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश के निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ साझा नहीं करती है? ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है। और यहाँ पर उत्तर प्रदेश में देख सकते हैं ये सीमा नहीं मिलाती है एमपी के साथ, ये आपका है डी नंबर आपका अलीगढ़, ठीक है। अलीगढ़ ये आपका नहीं मिलता है, लेकिन उत्तर प्रदेश, इलाहाबाद, मिर्जापुर, आगरा, इटावा, झांसी, ललितपुर, बांदा, चित्रकूट, सोनभद्र ये सब मिलते हैं, लेकिन ये आपका नहीं मिलता है, ठीक है। डी नंबर आपका हो जाएगा। तो जब तक किताब नहीं पढ़ेंगे तब तक दिक्कतें आती रहेंगी, किताब भी पढ़िए, टेस्ट भी लगाइए, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही। सभी लोग जाते जाते वीडियो लाइक करिए। जय धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।